गाड़ी संख्या 12987 यालदा अजमेर एक्सप्रेक्स बुद्वार अलसुबे उत्तर मद्य रेलवे के कानपूर के पास रूला में डिरेल हो गई इस रेल हाथसे में ट्रेन के लगबग 15 डिब्बे पत्री से उतर गए अलाकि इस रेल द्रुगटना में किसी के हतात होने की खबर नहीं है लेकिन द्रुगटना में गयल हुए लगबग 50 लोगों को कानपूर के अस्पताल में बरती कराया गया है बुद्वार को मंडल रेल प्रमंदक पुनी चावला ने पत्रकारों से बात करते हुए द्रुगटना से भावी रेल से वहां पर पढ़ने वाले प्रबावों की जानकारी दी उत्तर पच्मी रेलवे के मुख्य जनसंपर का दिकारी तरणुजैन के अनुसर गाड़ी संक्या 12403 इलाबाज जैपूर को रद कर दिया गया है वहीं अजमेर से से जाने वाली गाड़ी संक्या 1298 के प्रस्तान समय में परिवर्तन किया है ये गाड़ी 3 गंटा 10 मिनट की देरी से चल रही है इसके लावाज जोदपूर हावडा एक्सप्रेक्स, जोदपूर वारानसी एक्सप्रेक्स, श्री गंगानगर हावडा एक्सप्रेक्स, गोरकपूर हिसार एक्सप्रेक्स और बाड़मेर गवाड़ी एक्सप्रेक्स टेनों के मार्क को परिवर्तित किया गया है कल सुबह पांच बजे स्यालदा अजमेर एक्स्प्रेस जो स्यालदा से रवाना हुई वो आज सुबह करीब पांच बज के बीस मिनट पे कानपुर के पास रूरा स्टेशन पर डिरेल हो गई उसके पंदरा कोचेस डिरेल हुए जिसमें S1 से S13 तक कोच थे और दो GS कोच थे जेनरल प्लास के कोच थे तो जैसे ही सूचना मिली हमने यहाँ पे उसके उपर एक्शन लेते हुए एक अपना यह अपना help desk जो है वो खोल लिया help desk के numbers सभी channels पे flash कर रहे हैं आप लोगों के पास सभी के पास हैंगे तो उसमें हम जैसे जैसे update site से आ रही है list of injured जैसे पता लगी पहले सुवे हमें 15 की जानकारी थी फिर बावन हुए अब latest है कि 60 जो है वो injured है और उनकी सब list जो है हम अपने यहाँ पे अपना help desk पे दे रहे हैं हम continuously Allahabad मंडल जो North Central Railway का मंडल है उसके साथ touch में हैं तो जो आगे वाले जो coast थे जो derail नहीं हुए थे जो AC वाले वो 12.50 पे उनको आगे ले आया गया है वो कुंडला आ गया है अब किसी और गाडी में उसको लगा के लेके आएंगे अजमेर का अभी यात्री का किसी का एड्रेस अजमेर का नहीं था अब अजमेर का हो और जैपूर के काफी लोग हैं और 15 लोग टोटल हैं जो राजस्तान के हैं जिसमें जैपूर के काफी है अजमेर रेलवे स्टेशन पर श्यालदा अजमेर एक्सप्रेक्स दुरगटना में अपने रिश्चतारों मित्रों आदी की जानकारी लेने के लिए सुबह से ही हेल्प डैक शुरू कर दी गई जहां रेलवे और जैर्पी का अधिकारी सेवाए दे रहे हैं कर दो